नमस्कार हल्चल में आपका स्वागत है सबसे पहले नज़र डालते हैं अपने शहर और आसपास की हल्चल पर पंजाब के मुख्यमंतरी भगवन सिंग मानने गुरुगोविन सिंग स्टेडियम जालंधर में खेड़ा वतन पंजाब दियां का किया उदगातन वॉल्ली वॉल मैच में दिखाए अपने जोहर जालंधर के बस्ती दानिश्मंदा इलाके में बेटी के बच्चे को नहर में पिता को लोगों ने किया काबू, किया पुलिस के हवाले शिरोमणी अकाली दल बादल के परधान सुकवीर सिंग बादल सिवल कोट जीरा में हुए पेश आप सरकार पर साधा निशाना और अब हल चल विस्तार से पंजाब के मुख्यमंतरी भगवंत सिंग मान द्वारा जालंदर के गुरू गोविन सिंग स्टेडियम में खेड़ना वतन पंजाब दियां का उदगाटन करने के साथ बड़े खेल महाकुम खेड़ा वतन पंजाब दियां 2022 का आगाज बड़े ही शानदार और जोशीले ढंक से किया गया तो वहीं मुख्यमंतरी ने खेल का जंडा लहराने के बाद अलग लग जिलों से भाग लेने वाली टुकडियों के मार्च पास्ट से सलामी भी ली इस दुरान उनके साथ उनकी धरम पत्नी डॉक्टर गुर्पित कौर भी मौजूद रही लगबग दो महिने चलने वाले इस शांदार खेल में लेके उधगातन के दौरान मुख्यमंतरी ने कहा कि इन खेलों में अलग अलग उम्बर के चार लाग से अधिक खिलाडी ब्लॉक से लेकर राज्यस्तर तक 28 खेलों में भाग लेंगे उन्होंने कहा कि राज्यस्तरिय विजेताओं को 6 करोड रुपे के नकद इनाम भी दिये जाएंगे और यह खेल मिला अब हर वर्ष हुआ करेगा वही मुख्यमंतरी भगवन सिंग मान ने कहा कि उन्हें आज हसता खेलता और नाचता पंजाब देखकर बेहत खुशी हो रही है इस औरान स्टेडियम में निकाली गई मशाल यात्रा में औलम्पिक और कॉमन वेल्थ खेलों में मैडल जीच चुके 13 खिलाडियों ने हिस्सा भी लिया तो वही मुख्यमंतरी भगवन सिंग मान ने भी वॉल्लीबल मैच में हिस्सा लिया इस मौके पर अलग अलग स्कूलों के बच्चों द्वारा सांस्क्रितिक एवम सभ्याचारिक कारिक्रम भी पेश किया गया वहीं समरो में आयोजित संगीत मही शाम में परसिद सूफी गायक नूरा सिस्टर्स पंजाबी गायक रंजीत वावा और अमरित मान ने भी अपने गीतों के माध्यम से उपस्ति दर्शकों का मन मोलिया इस अफसर पर जिले के प्रशासनिक पुलिस अधिकारियों सहत सभी विधायक भी मौजूद रहे बहुत कमाला जिनुकेंदे आए अज मैं कहसा ना पंजाब दे वेचे खेड जो पती शुरू का आता है और पंजाब जड़ा आज जलाया पौदा मुक्पंदरी जी ने शुरू किता मान जो को अंतमान जी ने और मीटेर साब ने बहुत बड़ा बटब्रिक्स बढ़ेगा और बच्चेयानों बहुत जल्दी नश्यान दूर करेगा बच्चे तो अड्रेक्ट होगा बहुत बड़ी हो आए कि पंजाब दे बेचे के नमी ऊर्जा आई एक प्रस्परिटी आई एक हैपीनेस आई एक स्ट्रेंथ आई लोका देंदर क्योंकि दुरिया जी तरक्की होते ही है जिते खुशी है जिते खुशाली है जिते तंदरुस्ती है तो आज तंदरुस्त पंजाब सेजन दे के पहल होई है जिड़ा के एक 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 जेंपल है यह बदलाव दी एक एक बदलावा से लिए तरह जीड़े खेटा होण क्योंकि दुनिया जी तंदरुस्ती जेड़ी है ना वो सिर्फ ते सिर्फ खेटा नाड स्पोर्स नाड पैदा हों दिया और मुक्रमांतरी साहब ने और स्पोर्स मिनिस्टर साहब ने कमाल दा कम घीता और वंटरफुल एक बारिश आगी सी पहलों लगदा सी की लोग चले जानगे पर लोग का दा उतिशा नहीं खतम होया इसनों देखे लोग नहीं जानदे जीड़ी चंगी हो तो लोग कदर ही जानगे लोग का नों सिर्फ एंटर्टेन्मेंट नहीं है लोग का नों एक पॉजिटिव मैसेज गया और दुनिया देख गया के हों पंजाब जेड़ाया एक पुलिटिकल ट्रॉम में जो बाहता बाहर आ गया ओने इत्थे जड़े लोग ने ओं लोग न जाल अंधर के बस्ती दानिशमंदा इलाके में आधी रात को उस समय हंगामा हो गया जब एक पिता द्वारा अपनी बेटी के बच्चे को नहर में फेंकने की कोशिश की गए इस दुरान लोगों ने उसे पकड़ कर बच्चे को अस्पताल पहुंचाया तो डॉक्टरों न बच्चे को मृत गोशित कर दिया लेकिन उसके बाद जो कहानी सामने आई उसे देखकर सब के रॉंग्टे खड़े हो गए बच्ची के पिता को पकड़ कर जब लोगों ने लड़की से पूछताच की तो उसने बताया कि उसकी उम्र महज 14 वर्ष है और वह जलंदर के दमकाया था कि अगर उसने यह बात माता को बताई तो वह दोनों का कतल कर देगा तो वहीं दूसरी तरफ लड़की की माने भी माना कि उसका पती निशेडी है और निशे के कारण ही उसके पती ने उसका वह उसकी बेटी का जीना हराम किया हुआ था लड़की की माता ने कहा जालंदर के सिवल अस्पताल में लोगों का इकट होना शुरू हो गया जिसे देखकर तुरंत पुलिस मौके पर पहुंची पुलिस जांच अदिकारी कमल जीत ने बताया कि उन्हें घटना की पूरी जानकारी मिली है और फिलहार लड़की के पिता को राउंड अप किया गया है लड़की के ब्यानों के बाद ही अब अगली कारेवाही की जाएगी जालंदर से पंकट शर्मा की रिपोर्ट कि अचे मिलीमों करीश इसलियें इसली जाएगा Bisika करते जाएगर, कंष सेथिके लड़की अन्हें हुँ किता करंफ फ़ीज़ा जँ माजाता है के पूरीर विखतों को दोन दुनाने में ब्यानि तानन वार भीड़को भी जोड़बी Нे, बदेव यरोड ने, बेरे भर्ण करेवचा, जो उखोगेता है की तरी हो रहे जह दो हुआ है क्या रहनी परके मिणा राज़ीमन अब भर्ण मेрат मैं अभाजोतारो निकार कजिए है डाकते अऩ़ने यह बच्चा किसता जर्ड पाई नहीं पता तो आणी वाइप लो एधिशन ना रहे तो इन श्राइब बस्ती बाबा खेल दे वीच एक निवली बॉर्ण बेवी सिगा मदरते फादरों नाज जारे से रस्ते वीच रागिरना देख्या उनों के शक्क होई रहे हैं तो इस प्लेफ इन्टेंशन होनी बच्चे निको इटए कर दे उने तो राग एदर लेके आए बच्चे नहीं नों चे नों नो चे पेरिंट नो नो ते बच्चा जो अद्मिट होया है थे डॉक्टरा ने कहना कि दा बेबी ब्लॉट ड़ॉट ड शिरोमनी अकाली दल, बादल के परधान और संसत के सदस्य सुकवीर सिंग बादल, सिवल कोट जीरा में पेश हुए तो वहीं सुकवीर बादल की और से अकाली दल के अन्य नेताओं और वरकरों सहित 2017 में जीरा अमरिसर नेशनल हाईवे नंबर 54 मक्खू के नस्दीक बने बंगाली वाला पुल पर रोड जाम करने के मामले में उनकी पेशी हुए पत्रकारों की तरफ से सुकवीर बादल से पुछेगे सवाल का जवाब देते हुए उनकी सिवल कोट जीरा में पेशी थी जिस कारण विस्ट के सामने पेश नहीं हो सके इस मौके पर उनकी और से आमाद्वी पार्टी की सरकार पर तीखे शब्दी हमले भी किये गये जीरा से हलचल के लिए सतीश विच की रिपोर्ट पंजाब की नौजवान पीडी को पढ़ाई के साथ साथ खेलों के प्रतिवी उतसाहित किया जा रहा है और हर स्कूल के विद्यार्थियों की और से खेलों में भाग भी लिया जा रहा है अगर खेल मैदान में ही खिलाडी द्वारा रेफरी के साथ बुरी तरह से मारपीट की जाए तो यह बहुत बुरी बात है ऐसा ही एक मामला सामने आया है नाभा के एक नीजी स्कूल की ग्राउंड में जहां स्कूल के ही छात्रों पर रेफरी के साथ बुरी तरह से में हैं और चात्रों के अभिवाव को ने कहा कि वे आज के बाद अपने बच्चों को खेलों में भाग नहीं लेने देंगे क्योंकि जब रेफरी की ही स्कूल के मैदान में मार पिट की गई है तो बच्चे किस तरह से सुरक्षित रहेंगे वहीं समंद में पुलिस गहनता से मामले की जांच कर रही है पुलिस सदिकारियों का कहना है कि इसकी सारी जिम्मेदारी स्कूल परिशाषन की है और स्कूल परिशाषन की अंदेखी के कारण ही यह सब कुछ हुआ है नाबा से हलचल के लिए राहूल खुराना की रिपोर्ट नाबा से वाट टोट थो एक पोन प्रेंट ता मुंद्डा सिगा और जटा भी बिए गहाँ अधिवर्ट स्कूल देश बढ़ता प्याता प्याता गवारी हुआ जिन लड़ाइना बंदे बलारे बारो इस वन वनलों की मेरा फौल बुरा लागया होगा तो फिर उने बंदे पर लाले बारो तो फिर सोदा मुंडा में नो फाड़के कुट्टेर दो नकल लादी है किंदी कम अधिक मुंडे बलाए हो नहीं मंदे काफी बड़े सिगे लंदे लंदे सिगे लंदे से चेचे साइब फुट तो अपरे सिगे बाकिये कारवाई यागी आज काल नानों पू नानों वाट यदे सकता है लड़के लंदे के लिए सट्पोल नमारे में ताँ अभी डीपी साथ स्टूनेट ने हो इन अबलों ये गेम जड़ी ऑगी हो पराईगी इससा अमरिसर के जोड़ा फाटक रेलवे क्रॉसिंग पर खुले फाटक से ट्रेन गुजरने की घटनाये रोजाना ही होने लगी है गत साई एक बार फिर खुले फाटक से ट्रेन को गुजरना बड़ा आलम यह था कि एक फाटक कर्मी 100 से अधिक वानों को हटाने में जुटा रहा लेकिन भीड अधिक होने के कारण आखिरका ट्रेन को ब्रेक लगाने पड़ी मिली जानकारी के मुताबिक जोड़ा फाटक पर तैनात कर्मी लगबग 15 से 20 मिनट तक फाटक को बंद करने की कोशिश में जुटा रहा लेकिन वहां से गुजरने वाली भीड ने ना तो ब्रे खोसला की रिपोर्ट पिछले कुछ वर्षों से लगातार ही सिक धरम के लोग अपना धरम छोड इसाई धरम में तब्दील होते जा रहे थे जिस कारण सिक जत्य बंदियां SGPC और समू नानक नाम लेवा लोगों के चेहरे पर चिंता बनी हुई थी जिसके बाद लगातारी शिरोमणी कमेटी की और से सिखों को सिखी के साथ दोबारा जोडने की कोशिश की जा रही है जिसके चलते दिल्ली गुर्दवारा प्रबंदक कमेटी के नेताउं द्वारा दरजनों के करीब उन परिवारों को सिखी के साथ दोबारा जोडा गया जो लोग मसीही भाईचा पारे में तब्दील हो गए थे इस समंग में जब दोबारा सिखी से जोड़े परिवारों के साथ बातचित की गई तो उन्हें कहा जाए49 कि अपनाने के लिए कहा गया था इस मौके पर दिल्ली गुर्दवारा प्रवंदक कमेटी के नेता मंजीत सिंग भूमा ने कहा कि लगातार ही सिखों का मसीही भाईचारे में तब्दील होना चिंता का विशे बना हुआ था और उनकी और से कोशिश करने के बाद दरजनों परिवार सिखी के साथ वापिस जु को वापिस सिखी के साथ जोडेंगे अमरिसर से हलचल के लिए सुनील खोसला की रिपोर्ट हान जी बहुत जाता गुमरा के तो जन्दा मैं आज एहो सारे नुक्स जाना चोनिया कि सारे जाने अपने सिक्तर मागुरु ग्रंत साथ नुमनों प्यां गिर्जे जानने हां प्यां ठीठाग नहीं रहना मरा पगने ओनू नुक्स जा पाइंदा ही विवावा पांसे साली हान कि तरे शन्दा तो जानते ठीक हो जुगा तो थे जान दे रहा ठीग नहीं होया मुटके बीरंगरे जां चान नहीं रही दगा अंते जान्ते शां दी रही पी यंद पी चचाचि जा नहीं चा चा ठीक हुंदा जिने तो पी जब्या 했습니다 पर दिन लड़ लाग गजा पिठीक हो जुगा मुझ कहीं थे गुर्ट दा रहे दे आखे दो चार दिन हो गया आगे हैं मा थाटे कंजने तड़के सवेरे लाच नहीं हम कोई देतां दे ठीक हो उगा दवामाना है क्रिश्चन पाइचारे दे वेचे छामल हो जाना मैं समीजा पियून ना दी कोई गलती नहीं है कि तो साधी तार्मक जथे बंदियां दी शरोमनी कुर्दवरा परबंद कमेटी दी संतामा पुर्शान दी पंथक जथे बंदियां दी एक वड़ी का आट मैं मसूस कीतिया कि कुल मैं दी टे लाप पर्शार नीव कर सके खास करके अपां गरीबां दे वेड़े वाड़ना बंद कर देतावा कि शच्चार्फ आ वा र्क जथे पे लेना बंद कर देटावा भारत और पाकिस्तान के दर्मियान 1947 में हुए बटवारे के बाद अब एक एप्लिकेशन के माध्यम से भारत और पाकिस्तान को जोडने की कोशिश की जा रही है पंजाब सरकार की और से एक एप्लिकेशन तयार की गई है जिसमें ऑनलाइन स्वालों के जवाब देकर लोग सिल्वर और गोल्ड के सिक्के जीट सकते हैं तो वहीं पत्रकारों से बात्चित करते हुए अधिकारियों ने कहा कि यह पूरे विश्व में एंड्रॉइड और आईफोन के बीच एप्लिकेशन मिलेगी जिसके जरिये साड़े साथ सो के करीब सवाल पूछे जाएंगे और इनके सवालों के सही जवाब देने के बाद एक सिल्वर और गोल्ड सिक्का विजेता को दिया जाएगा जो की बच्चे अपने प्रोफाइल पर डाल कर अपने आपको गौरव शाली महसूस कर सकते हैं अमरिसर से हलचल के लिए सुनील खोसला की रिपोर्ट जैसे की देश आजादी का अमरत महसूसब बना रहा है इस वर्ष हमने 75 वर्ष कार्ट सुनील खोसला के साथ बनाई बहुत बड़े गरिमाई तरीके से और बहुत हर्शोल लास के साथ बनाई बीस करोड से ज्यादा घरो में तरंगा फेराया गया लगबग छे करोड सिल्फी लेगी तरंगा के साथ उसके साथ कहीं न कई हमलों का प्रयास यह है कि हमारी युवा पीडियों हम सब लोग खेल-खेल में अपने सुद्धनता संगराम के बारे में और उन अंचुए पहल को जान सकें जिनके बारे में शायद हम उतना नहीं जानते हैं कि कहीं लगए हमें यह मानना पड़ेगा कि पार्टिशन तो अपने आप में एक जो भी एक हमारे देश के इतिहास का हिस्सा है उसको तो हम नहीं जुटला सकते बट जो आज का पाकिस्तान है वो भी तो आज कि भारत के सभी नागरे गर्व के साथ इस खेर को खेले और मनुरंजक तरीके से अपनी आजादी के लड़ाई की पूरे इतिहास को जाने और उन्शत्रता से राणियों को क्रीनकिश दांटली कई लोग ऐसे भी होते हैं जिनने रहती दुनिया तक याद किया जाता है ऐसे ही एक व्यक्ति थे रियासती शहर नाभा में जन्मे परसिद विद्वान और महान कोश के रचाईता भाई काहनू सिंग नाभा जिन्होंने नाभा शहर का नाम पूरे विश्व भर में रोशन क उनके जनम दिवस के अफसर पर नाभा शित्र से विधायक गुर्देव सिंग देवमान की और से भाई काहनू सिंग नाभा के बुद्थ पर पुष्व ममालाएं भेटकर उने याद किया गया इस दुरान उनने कहा कि उन्हें बहुत ही गर्व है कि वे भाई काहनू सिंग नाभा की जनम स्थल पर उनका जनम दिवस मना रहे हैं। तो बटा समा जड़ा ओ शब्द महान कोश चलाया जड़ा के आएकली के डिक्शनरी है पंजाबी जबान दे विच जदो भी कोई बड़े दो बड़ा को राइटर कोई भी पंजाबी गयल करदा जां कुछ भी जानना जांदा ता ओहो मेरा ख्याल है कि महान शब्द कोशन पंजाबी साहद दे महान उस रही है महान कोश दे रचेता पाईजब पाई कान सिंग नाबा देना है इस मोके मैं पाई कान सिंग नाबा रचना बचार मंच दे मुख सेवादार होन देना ते केंदरी पंजाबी लेकसवा दे प्रदान होन देना ते समुच्ची मानवता न तो बहुत बहुत मुवार्क बाद दिना है। समुचे पंजाबी जगते नो बहुत मुवार्क बाद दिना है। मनोहर लाल शर्मा जो की अपनी संसारिक यात्रा पूर्ण कर प्रभु चर्नों में विलीन हो गए है। दिव्य जोती जागरिती संस्थान की साध्वियों ने कहा कि स्वर्गियम नोहर लाल शर्मा को शर्धांज लीरी। इस मौके पर दैनिक सविरा के मुख्य संपादक शीतलविच, वरिष्ट भाजपा नेता महिंदर भगत, विधायक रमन रोडा मेर जगदीश राज राजा, पूर्व विधायक केडी बंडारी, अपाहिच आश्रम के चेर्मैन तरसेम कपूर, पूर्व पार्षद विंदर परोनी, लक्की मलोतरा, राजु मखीजा, मनीश मखीजा, रमन शर्मा, सौरब शर्मा, चमनलाल कोचड, नीलम गोगी, पार्षद महिंदर सिंग, महेश मखीजा, राहुल बाहरी, रमेज सहगल, प्रिंस, अशोक ग्रोवर, सुशील भट्टी, अमित राजपाल, लक्की र परक से जुड़े लोगों ने स्वर्गिय मनोहर लाल शर्मा को शर्धांचली अर्पित की, उत्रता का ऐसास करता है, लेकिन उसके जीमन की अंतर सुक दुख, मेटा है पड़वा, तब तक रहता है, जब तक वो उपर वाले बक्षी से दिल नहीं लेता, परता, उपर वाला बक्षी है आतमा, जब तक नीची वाला बक्षी मन उस आतमा की परकाश के साथ एका कार न दो करफास नहीं दोफक Punkte यगी इस संसार की अंदर अनेक अनेक जन्मों मिया और गवन के चक्रों में Пशता है और और हो भगंत होता है। लेकिन जब वहाँ आत्मा की प्रकाश से बूखे कुछ आता है उसके बाद उसका जीवन बोख्ष के ओर बढ़ता है और जीवन के अंदर कोई कामना श्रीश नहीं रहते हैं यही बाद कि यदि इस जीवन में हमें श्वासों का भरोसा नहीं है यही जीते ही हम लोग यह कहते हैं कि खाने पीने के लिए श्रीव हमारा जीवन लड़ा रही इसलिए खाते हैं और जीते किसलिए इस आत्मा को परमात्मांतक मिलाने के लिए यही हमारे जीवन का लक्षे है इसी लक्षे की प्राप्ती ही तू हम लोग इस संसार के अंदर आए कि हम लोग इस संसार के अंदर आकर उस परमात्म से मिलने परमात्म को चाहिए अपना जो जीवन है वो इश्वर मही बना ले आकर ד rent का जो इस संसार आकर दू हम लोग जीवन ही तू हम लोग जो से संसार के अंदर आकर ओ संसर आकर समेइ अव क्र выглядит इसकिस्ता नाम लवां, सब तो नाम इक कोई है, वो है प्रभुदा सिम्रण, प्रभुदा साथसान, ये तो पहीं मैं सी उड़ा सी, उस साथसान वे दुबागा ये रख उसी सिम्रण करोगे, उस सिम्रण दा सारा फ़रादेश, है सारा को बाल लगर नगर नगर, मैं पहला किसकिस्ता नाम सारे प्रभुदा रहे हैं, सारे सिम्रण आए हैं, अज सारे वे लोग एक शंधान वी दे लिए हैं, और मैं अपने वे लोग, साथिकुल, आसम दुश्ची महरादेश, अंडाई, और शेह दिस सारे गाइन दिसमारी भार में, सार्या पार्टियां बेस्ता से जाहे बीजेपी हैं, कांग्रिस हैं, अकाली हैं, आप हैं, और जिन्ने भी शेहर विवासी, जिन्ने पत्रकार, लेड़े गुरों मिनों की, और सारे अहलों, मैं एक शंधान वी, शीता जी, बज़्चा पहादी शंधान विज्चे, इन्दिस्यती ऐसा हाद रहे हैं, ब झाल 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 जाल अंदर के भाई दित सिंग नगर मिस्थित परसिद कल्यान कंप्यूटर्स को खुले 20 वर्ष पूरे हो गए हैं इसी समंद में कैनन कंपनी के सीओ मानाबू यामयू की विशेश रूप से कल्यान कंप्यूटर्स के मालिकों द्वारा उनका भवे स्वागत किया गया जुरान उन्होंने कंपनी चंडिगर मनोज शर्मा, सर्विस हेड आशुतोष, कल्यान कंप्यूटर्स के मालिक दीपक सहगल, श्वेता सहगल, धीरच सहगल सहित समू करमचारी भी मौजूद रहे जालंदर से पंकज शर्मा की रिपोर्ट और अब अन्त में हल्चल की कतिविदियों पर एक नजर फिर से पंजाब के मुख्य मंतरी भगवन सिंग मानने गुरु गोविन सिंग स्टेडियम जालंधर में खेड़ा वतन पंजाब दियां का किया उदगातन वॉलीबॉल मैच में दिखाए अपने जोहर जालंदर के बस्ती दानिशमंदा इलाके में बेटी के बच्चे को नहर में सिंग से पिता को लोगों ने किया काबू किया पुलिस के हवाले शिरोमणी अकाली दल बादल के परधान सुकवीर सिंग बादल सिवल कोर्ट जीरा में हुए पेश आप सरकार पर साधा निशाना इसके साथ ही अब तक की गतिविदिया समाप्त होती हैं और ताजा जानकारी के लिए देखते रहे हल चल